भाई सुबा जितना भी फ्रेश उठो कुछ टाइम में सन, डस्ट, प्लूशन, स्ट्रेस वगारा की वज़ा से ना फेस एक दम डल हो ही जाता है and specially अगर आप मेरी तरह कम सोते हो रात को तो आप अगले दिन सुबा जॉम्बी बन के उठते हो लेकिन don't worry, अगर आप कुछ important चीजों का ध्यान रखते हो, तो आप अपना पूरा दिन फेस चमका के रख सकते हो मैं बताऊंगा सारी चीजे हो वाली What's up bro, welcome or welcome back to my channel, मैं हूं San Kalra and this video is about how to look fresh the whole day मैं आपको दूँगा एक freshness skincare routine और tips दूँगा हर टाइप की skin के लिए तो पूरा video अच्छे से देखना और end में एक special tip भी दूँगा, तो end तक देखना First step है drinking 3 liters of water every day Water increases blood circulation और वो blood आपके face तक पहुंचता है and skin refresh हो जाते है तो पानी पीना बिल्कुल भी मत भूलना, 3 liters everyday and पानी पीते पीते थोड़ा यार, subscribe बटन को भी गीला कर दो यार, दबादो subscribe बटन Face पे coffee लगाना एक बहुत अच्छा तरीक है अपने face को एकदम fresh दिखाने का क्यूंकि जो coffee में caffeine होता है वो आपकी skin को de-puff कर देता है de-puff का मतलब है वो जो थोड़ा सा fulla fulla part होता है उसको एकदम normal कर देता है लेकिन यार, यह जो पूरा process होता है इसमें काफी time लग जाता है आप वो बनाते रहते जो मास बास बनाओगे और उपर से किच-किच भी होती है, messy भी हो जाता है और इन सब से आपको multiple चीजों के फायदे नहीं मिल पाते multiple ingredients के फायदे तो आपको ऐसे products use करने है जिनके अंदर coffee हो बढ़ उसका मतलब यह नहीं है कि यार, मुँपे coffee उठा के मार दी तो इसके लिए आपको चाहिए एक अच्छा face wash जो की नहीं सिर्फ आपकी skin को clean करे बढ़ उसको जगा दे आपको चाहिए एक deep cleansing formula जो की oil and dirt हटाए आपके pores को clean कर दे और आपके face पे जो dullness है वो हटा दे और आपकी skin को कर दे fresh और oil free और इसके लिए मेरा favorite option है naked and raw coffee face wash from mcaffeine तो face wash करने से पहले आपने face को थोड़ा अच्छे से गीला कर लेना क्योंकि वैसे भी ये face wash थोड़ा सा ठिक है और इसकी smell जादा strong नहीं है जो कि मैं prefer करता हूँ और हाँ वो थोड़ी थोड़ी ना coffee वाली smell है जैसे वो शादियों में filter coffee वाली stand के पास आती है बिल्कुल वैसी मतलब smell से ही नीन खुल जाए और अगर आपको और product reviews चाहिए आप चाहते हो मैं उसके series चुरू कर दूँ तो यार विडियो को 2000 likes पे ले जाओ और वो series जरूर आएगी और हाँ एक बहुत important tip face wash के लिए हमेशा cold water यूज करना चाहे गर्मियों चाहे सर्दियों किसी भी हालत में cold water यूज करना ताकि आपका face fresh रहे और damage ना हो इस face wash में ना काफी हट के ingredients हैं जैसे की coffee, caffeine, seaweed और white water ले ली तो इससे सुभा सुभा एक fresh और healthy looking skin मिल जाएगी बिल्कुल ऐसे नए नए खिल फूल की तरह इसे ना face एकदम deep clean होता है तो अगर आपकी skin dry और sensitive है तो पहले एक patch test कर लेना मतलब कान के पीछे थोड़ा सा face wash लगा के उसे धोके देख लेना कि जाधा roughness, dryness तो नहीं होरी महाँ पर Alright, so 5 हो गई, अब next step है कि आप अपने face को जो आपने wash करके nutrients निकाल दिये हैं वो nutrients डालो face के अंबर और nutrients देने के लिए आपको कुछ ऐसा use करना पड़ेगा जिसके multiple benefits हो तो मैं use कर रहा हूँ Naked and Raw Coffee Face Serum from MKFE मुझे से sun से protection तो मिली जाएगी और साथ में जो vitamin E होता है वो help करता है आपकी face को detan करने में इसको थोड़ी सी quantity में ले लो बस अपने हाथ पे और circular motions में अपने face पे लगा लो काफी quick absorbing है and साथ में hydrating भी CV na product के ingredients बहुत important होते हैं तो वो मैं आपको बतायता हूँ इसके तो पहले na packaging पर ही देख लिया करो कि इसमें कहीं SLS और Paraben तो नहीं है जो कि इसमें नहीं है अगर होते तो cancer हो सकता है जो white water lily होता है वो आपके जो sun damage हो चुका होता है और जो pigmentation हो चुकी होती है जो black placard के spots बन चुके होते हैं उस पर act करता है और जो caffeine होता है वो आपकी skin को tone करेगा और इसमें pure coffee, caffeine, white water lily, vitamin E, hyaluronic acid ये सारी आपको एक healthy glow देंगे face पे यार सबकी इन skin अलग होती है तो अगर आपको किसी एक specific skin type पे एक अलग से skin care routine चाहिए तो नीचे comments में अपना skin type comment करो जिस भी skin type के comments सबसे जाद होंगे उस पर वीडियो जरूर आएगा तो competition चुरू है यार अब कोई भी ना product magic नहीं कर सकता जादू से एकदम से आपकी skin एकदम से नहीं चमक जाएगी और specially serums को आपको लंबे time तक use करना होता है एक दो महीने तो आपको use करना होगा उसका अच्छा result देखने के लिए तो इसको अपने daily routine में डाल लो अगर आपको fresh दिखना शुरू करना है अब मेरी na oily skin है तो मेरे लिए ये सही है क्योंकि वो tail tail वाली feeling नहीं देता है ये greasy नहीं लगता मेरे face पे लेकिन अगर आपकी dry skin है तो इसके साथ एक moisturizer ज़रूर use कर लेना next point है कि आपकी eyes के नीचे का area सबसे ज़ादा दिक्कत देता है आपको dull दिखाने में क्योंकि वहाँ पे होते है dark circles यानि की skin थोड़ी सी ज़ादा dark हो जाती है और साथ में थोड़ी सी full भी जाती है तो basically अगर पूरी राद जगे हो ना तो अगले दिन एकदम नशेडी लगोगे और आपको ये solve करने के लिए एक separate product चाहिए क्योंकि जो skin होती है आपके eyes के नीचे की वो थोड़ी सी ज़ादा पतली होती है thinner होती है आपकी बाकी की face की skin से तो मैं यूज़ करूँगा Naked and Raw Coffee Under Eye Cream from M.Caffeine इसमें coffee infuse करी हुई है तो आपके eyes के नीचे के area को ये de-puff कर देगा मतलब फूला फूला जो effect उसको कम कर देगा और इसमें जो ingredients है वो आपके eyes के नीचे की skin को hydrated रखेंगे और sun से जो damage हो जाता है न उसको भी थोड़ा बहुत ठीक करेंगे बस इसकी थोड़ी सी quantity low अपने eyes के नीचे हलके से dab करो gently एगदम जादा जोर से मत घिसना और इसको सुभा अपने daytime skincare में और रात को सोने से पहले आप लगाओ अब इसके भी ingredients एकदम बढ़िया है जो caffeine है वो antioxidant rich होता है तो आपको एक healthy glow मिल जाएगी और इसमें जो white water ले लिए है उससे जो आपकी हाँ पर छोटी छोटी lines बन जाती न आइसके नीचे वो wrinkles ऐसी दिखने वाली उसको एक कम कर देगा vitamin E जो है वो आपका sun damage ठीक करेगा और साथ में hyaluronic acid आपको hydrated रखेगी sweet almond oil भी है जो कि moisturize करेगा skin को और smooth करेगा मैं ये weekdays पर जरूर यूज करता हूँ सुबा सुबा जब मेरा office होता हूँ और मुझे महा पर fresh दिखना होता है क्योंकि मैं घर आता भी लेट हूँ और ठकावा होता हूँ सुबा भी ठकावा उठता हूँ cruelty free and peta certified thanks for watching अगले में बनते हैं